सो दोस्तों ये सेकंड वीडियो है जहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। जैसे कि हमारा फर्स्ट वीडियो जो था वहाँ पे मैंने डिस्कस किया था बीसीसी के बारे में। अब हम बात करेंगे पीसीसी, पैराग्वे सीसी। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे जैसे कि बीसीसी का वीडियो मैंने ऑलरेडी बना लिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएंगे या फिर हमारे चैनल पे जाके आप उस वीडियो को देख सकते हो। पीसीसी के लिए जो प्लेयर्स है, काफ़ी सारे प्लेयर्स स्क्वाड के अंदर है, लेकिन इनमें से कहीं ना कहीं ग्यारह प्लेयर जो कि फाइनल सिलेक्शन पे खेलने वाले हैं। तो कहीं ना कहीं इस वीडियो को अच्छे से सुनना क्योंकि आपके लिए काफ़ी इफेक्टिव रहेगा। जो भी हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको मिलते हैं वो कहीं ना कहीं सारे चीज़ की डिस्कशन नहीं हो पाते, इसीलिए वीडियो बनाया जा रहा है और एक एक मैच के लिए, एक एक टीम के लिए एक एक वीडियो बनाया जा रहा है ताकि आप अच्छे से इस वीडियो को देखें। अगर आप बहुत अच्छे मतलब देखोगे तो कहीं ना कहीं पूरा फ़ायदा आपको मिलेगा। तो दोस्तों इस टीम पे चार प्लेयर को मैंने मार्क किया है, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो पे भी किया था। चार प्लेयर में से किसी को भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। टी टेन है और टी टेन में आपको ज़्यादा कम्बिनेशन चेंज करने की ज़रूरत नहीं होती है। बस इन चारों में से शायद ऐसा हो सकता है कि तीन प्लेयर खेले, ऐसा भी हो सकता है कि दो प्लेयर खेले। तो जो दो प्लेयर खेल रहे हैं उनमें से ही आपको कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करनी है। टीम में आपको चेंजेस चाहिए, कुछ कुछ चेंजेस आपको करना पड़ेगा, वो सारी चीज़ हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों इसके लिए जो ओपनिंग ऑप्शन है, मैं पहले बात करूंगा, चार ओपनर है इनकी टीम पे, चारों में से कोई भी ओपनिंग कर लेते हैं। सुदेश इन टीम की, इस टीम की सबसे बेस्ट प्लेयर, आप उनकी परफॉर्मेंस देख सकते हो। बयालीस मैच, एक हज़ार एक सौ उनचालीस रन, अड़सठ ओवर उन्होंने डाला है, चौबीस विकेट। तो बेस्ट ऑलराउंडर आप कह सकते हो इस टीम की। ओपोनेंट पे जैसे साबुन थी, इसमें सुदेश है। तो ये दोनों को आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर लेना भाई फर्स्ट मैच के लिए, ठीक है। ऋतिक तोमार भी बहुत अच्छी ऑप्शन है, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो पे बोला। तो दोस्तों यहाँ पे ओपनिंग करते हैं हिलाल अहमद, जो कि काफ़ी अच्छे प्लेयर है। इंटरनेशनल पे भी चेक के लिए जो ओपनिंग करते हैं वो है हिलाल अहमद। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि टी टेन में जहाँ पे क्लब लेवल पे गेम होते हैं तो हिलाल को कभी-कभी ऐसा होता है कि उनका बैटिंग ऑर्डर तीन या चार नंबर पे आता है, और उस स्थिति में अरुण अशोकन और साथ में रामकृष्णन, ये दोनों ओपनिंग करने आ सकते हैं, ठीक है। सुदेश भी ओपनिंग करते हैं, डिपेंड ऑन द सिचुएशन. कभी-कभी ऐसा होता है कि उनका सिलेक्शन कुछ अलग होते हैं, ओब्वियसली वो चीज़ को हमें गौर करना पड़ेगा। चारों जो टॉप में आप देख रहे हो, हिलाल अहमद, सुदेश, अरुण अशोकन, सरन रामकृष्णन, ये चारों ओपनर ओपनर ही है। इनमें से कौन कौन से प्लेयर खेल रहे हैं, अगर चारों खेलेंगे तो उस स्थिति में अरुण अशोकन, हिलाल अहमद को आप ओपनिंग में देख सकते हो, फर्स्ट डाउन पे सुदेश को देख सकते हो, उसके बाद रामकृष्णन देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे चार जो प्लेयर को मैंने मार्क किया है बेस्ट ऑलराउंडर के लिए, Best player captain vice captain के लिए। क्यों बनाया है वो भी मैं आपको थोड़ा सा डिस्कस करूँगा। सुदेश बेस्ट ऑलराउंडर है, top order batting plus bowling. यहाँ पे अरुण अशोकन बॉलिंग भी डालते हैं, थर्टी सिक्स मैच पे twenty six over, regular bowler नहीं है बट बैटिंग अच्छे कर लेते हैं। कभी कभी आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो अरुण को, क्योंकि ऐसा होते हैं कि कभी कभी दो ओवर भी डालते हैं और कभी एक भी ओवर नहीं डालते। तो अगर आपका लक अच्छा है तो अरुण अशोकन आपके लिए एक अच्छे प्लेयर्स साबित हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे रोहित को मैंने बनाया है। रोहित का एक खासियत मैं बता दूँ, टीम की स्ट्राइक बॉलर है, काफ़ी अच्छी बॉलिंग डालते हैं और कभी-कभी ओपनिंग भी कर लेते हैं। रोहित जो है वो बैटिंग बहुत तेज़ करते हैं, तो कहीं ना कहीं रन के हिसाब से, ज़रूरत के हिसाब से उनको प्रमोट किया जाता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नवीन, नवीन पद्मराजू, नवीन पद्मराजू की अगर हम बात करें, लास्ट ईयर जिस टीम के लिए खेल रहे थे वहाँ पे सेकंड या थर्ड राउंड पे बैटिंग कर रहे थे, बट इस बार जहाँ पे बैटिंग ऑर्डर काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, क्योंकि हिलाल है, सुदेश है, अरुण अशोकन, तो कहीं ना कहीं उनका बैटिंग ऑर्डर आप मान के चलो कि पाँच या छः नंबर पे आएंगे, ठीक है। पर बॉलिंग अच्छे करते हैं उस स्थिति में ओब्वियसली नवीन भी एक अच्छे ऑप्शन बनते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। बाकी अगर हम परफॉर्मेंस की बात करें तो सुदेश की तो मैंने बात कर लिया। अरुण अशोकन 36 मैच 619 रन 6 wicket, Ramakrishnan 37 match 422 run 9 wicket, Surya Surya की अगर हम बात करें 10 मैच पे 127 रन 8 विकेट, फुल टाइम बॉलर है सूर्या। बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से अगर बात देखा जाए तो सूर्या का बैटिंग ऑर्डर ऐसा है कि आप मान के चलो पाँच या छः, मतलब नवीन शायद पाँच में तो छः सूर्या, या फिर सूर्या पाँच में नवीन छः में, ऐसा होगा। ऐसा नहीं कि ओपनिंग में आ जाएंगे बैटिंग करने के लिए। उसके बाद दोस्तों लक्ष्मी नारायण की अगर हम बात करें सत्ताईस मैच फोर्टी ओवर पंद्रह विकेट। तो कुछ प्लेयर ऐसे हैं, सूर्या है, फिर लक्ष्मी नारायण हो गया, रोहित है, नवीन है, ये सारे इनके फुल टाइम बॉलर हैं। सुदेश का कभी कभी ओवर कट हो जाते हैं, बट चांसेस से ज़्यादा चांसेस है कि पूरा ओवर बॉलिंग डालें, टॉप प्लेयर है इस टीम की, ठीक है। अरुण अशोकन अगर पार्ट टाइम बॉलिंग डालने के लिए आते हैं कभी कभी, चांसेस कम रहते हैं बट कभी कभी करते हैं। उसके बाद दोस्तों समीरा, समीर की अगर हम बात करें तो इस टीम की फुल टाइम बॉलर है। अब देख सकते हो thirty three match fifty nine over इन्होंने डाला है। विकेट्स हालांकि उनकी उनको उतना ज़्यादा तो नहीं मिले, पर फुल टाइम बॉलर है, ठीक है। सुमित की अगर हम बात, समित पेटल की बात करें तो कभी-कभी इनको बॉलिंग नहीं मिलते और कभी-कभी एक ओवर एक एक ओवर मिल जाते हैं। तो टी टेन है भाई, तो कहीं ना कहीं ये भी देखना पड़ेगा कि इनका जो फाइनली जो सिलेक्शन है, जो इलेवन प्लेयर का सिलेक्शन है, क्योंकि इतने लंबे स्क्वाड के अंदर कौन-कौन से प्लेयर खेल रहे हैं वो भी देखना बहुत ज़रूरी है। तो समित पेटल जो है फुल टाइम बॉलर नहीं करते। उसके बाद मेहता है, वो भी सेम फुल टाइम बॉलिंग नहीं करते, सत्ताईस मैच पे छब्बीस ओवर डाला है और समित ने उनतीस मैच पे बत्तीस ओवर डाला है। तो ये इनको मान के चलो एवरेज में एक एक ओवर ही मिल रहा है, लेकिन कभी-कभी फुल टाइम बॉलिंग डालते हैं तो उस स्थिति में आप इनको अपनी टीम पे पिक करें जब आपको ग्रैंड लीग खेलना हो। पर अगर आपको सिंगल खेलना है तो कहीं ना कहीं ऐसा बॉलर को पिक करें जो पूरा बॉलिंग करेंगे। रिस्क लेना बहुत ही मतलब सही नहीं रहता है, लेकिन अगर ग्रैंड लीग वगैरह खेलते हो तो ऑब्वियसली शमित पटेल या फिर केयूर मेहता इनको ट्राई कर सकते हो। परमर की अगर हम बात करें, टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते थे लास्ट ईयर, बट इस बार नहीं लग रहा है क्योंकि इनकी टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और कहीं ना कहीं डिपेंड कर रहा है कि कौन सी प्लेयर खेले। क्योंकि अगर हम बात करें आकाश की तो लास्ट ईयर इनकी टीम के लिए उतने अच्छे प्लेयर्स थे नहीं, तो कहीं ना कहीं फर्स्ट डाउन सेकंड डाउन पे बैटिंग किया है। उसके बाद दोस्तों अली हसन जो कि इनके फुल टाइम बॉलर है, अट्ठाईस मैच फोर्टी सेवन ओवर डाले हैं और अठारह विकेट मिले, तो पूरा ओवर बॉलिंग डालते हैं। कुशाल मेंडिस ओपनिंग करने आते हैं, पता नहीं मतलब कहना मुश्किल है क्योंकि काफ़ी सारे इनकी ओपनिंग पे ऑप्शन आ गया। अभी कुशाल मेंडिस भी लास्ट ईयर ओपनिंग करते थे, ठीक, साथ में पार्ट टाइम बॉलिंग। ये जो चेक सीरीज है यहाँ पे इन्वेस्टमेंट थोड़ा सा देख के करना पड़ेगा क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि इनके दस बॉलर आ जाते हैं बॉलिंग करने के लिए, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो पे भी बोला था। तो उस स्थिति में आ, जो भी सिलेक्शन है इनकी फाइनल इलेवन की, उसके ऊपर हम डिपेंड मतलब उसके ऊपर हम डिसाइड कर पाएंगे कि कौन कौन सा प्लेयर का बैटिंग ऑर्डर और साथ में कितने ओवर बॉलिंग मिल सकता है, ठीक है। यहाँ पे सुधीर है जो आपको ट्राई भी नहीं करना है अगर आप ग्रैंड लीग वगैरह जो भी खेलें। साथ में सुजीत, गोपाल कृष्णन, ऐसा कुछ प्लेयर्स हैं जो कि आपको टीम में ट्राई नहीं करना है। तो भाई थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ मैं, आप चाहो तो एक स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हो क्योंकि यहाँ पे और भी काफ़ी सारे प्लेयर हैं, जैसे कि आप नीचे जैसे कि देख सकते हैं विनोद सुतार है, थर्टी टू मैच पे दो सौ सोलह रन के साथ चौदह विकेट मिले हैं। साथ में यहाँ पे डैन क्रैसी है जो कि फिफ्टी फोर मैच पे थर्टी फाइव विकेट्स मिला है। रॉबिन है इलेवन मैच पे फाइव विकेट मिले। तो इन सारे प्लेयर्स को हम तभी देखेंगे जब ये प्लेइंग इलेवन के अंडर आएंगे, ठीक है। फिलहाल के लिए जो अच्छे प्लेयर्स हैं उनके बारे में हम बात कर लिए। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे न्यू टीम के बारे में हम बात करेंगे, वो भी वीडियो देख लेना ज़रूर। Thank you for watching my video, अगले वीडियो मिलते हैं।